ओलो फ्रेंट्स वेल्कम डुएरल बायोग्राफि आई हूप अप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम जिक्र करने जा रहे हैं शिलपा सिंदे का शाइधी कोई ऐसा होगा जो सिलपा सिंदे को न जानता हो शिलपा सिंदे वही हैं जिनोंने ग्रिक वोज सीचन 11 के टोफी अपने नाम की थी वो काफी सुंदर एक्टरेस हैं इन्होंने अपने लाइफ में काफी टीवी चैनलों पर आने वाले नाटकों आधि में काम किया हैं ये टीवी एक्टरेस के रूप में जाने जाते हैं में काम करके अपने एक्टिंग करियर के जड़ को मजबूत किया है इसके अलावा ये हरे मिच लाल मिच चुरिया घर जैसे सो में भी नजर आई हैं लेकिन जब वो भावी जी घर पे हैं नाटक थारावाहिक ने नजर आई तब इसे सो ने उनके करियर में चार चांद लगा लेकिन इस्षो के निर्माताय के साथ कुछ अनबन हो जाने के करण इन्हों ने इस्षो बीच में ही छोड़ दिया सिल्पा नितु सौजन सेवंटीन में बीबॉस सीजन 11 में हिस्षा लिया था जिसकी वो विनर बनके बाहर निकली इनका जन्म 28 अगस्त 1977 को मुंबई भारत में हुआ था शिल्पा ने मुंबई से साइकोलोजी में टिक्री हासिक की है और उसके बाद डांस एकटमी में शामिल हो गई शिल्पा कहती है कि उनका बच्पन से यह मन था कि वह एक्पी फिल्ड में जाए और उनका डांस में मन लगने के कारण उन्होंने इसी फिल्ड को जासे इन्हें अपने बहतरीन अभिने के दम पर जाना जाता है उन्होंने कई धरवाइकों में काम किया है और कुछ तेल्गू और माराठी फिल्मों में भी हाथ आचमाया है लेकिन उस छेत्र में उन्हें काम्याबी नहीं मिली शिल्पा सिंदे एक समय एक्टर रोमिर रा साथ भी हुआ अन्बन खूब चर्चों में आया था शिल्पा का कहना था कि भावी जी घरपे है शो से विकास नहीं उन्हें निकाला है यहीं उनके बीच के जगड़े की वज़ा बताई जा रहे थी और उनके बीच के इस जगड़े को भी बॉस सीजन 11 में जब दोनों ने एक साथ हिस्सर लिया था तब देखा जा सकता था और अब इन दिनों शिल्पाशिंदे जलब दिखला जा सीजन 10 में नजर आ रहे हैं तो फ्रंस आपको शिल्पाशिंदे के बारे में ये वीडियो कैसी लगी अगर पसंद आती है तो प्रिस लाइक शिर कमेंट और सब्सक